दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग T.S. Eliot की एक पोएम को डिस्कस करेंगे, जर्नी ऑफ the Magi. इस पोएम को शुरू करने से पहले मैं इस पोएम का बैकग्राउंड बता देता हूँ, जिससे आपको ये पोएम अच्छे से समझ में आएगी। ये पोएम उस टाइम पर लिखी थी T.S. Eliot ने जब उन्होंने रिसेंटली अपना धर्म परिवर्तन किया था। एंग्लिकन फेथ में कन्वर्जन के बाद में इस पोएम को T.S. Eliot ने लिखा था, यानी जैसा वो फील कर रहे थे उस टाइम पर कन्वर्ट होने के बाद में। और दोस्तों एक बात और बता दूं, इस पोएम को T.S. Eliot की डीपली पर्सनल पोएम माना जाता है। एक चीज़ और, इस पोएम को समझने से पहले इस पोएम के टाइटल पर ध्यान दीजिए, जर्नी ऑफ the Magi. यहाँ पर मजाई क्या है, मैंने एक वीडियो में पहले भी बताया है। जब जीसस क्राइस्ट का जन्म हुआ था उस वक्त उनसे मिलने के लिए थ्री वाइज मैन आए थे, जिनको मजाई बोला जाता है। वो अपने साथ में जीसस क्राइस्ट के लिए गिफ्ट लेकर आए थे, ठीक है। और इसी पर शॉर्ट स्टोरी भी लिखी हुई है, बहुत ही फेमस शॉर्ट स्टोरी लिखी हुई है, गिफ्ट ऑफ the Magi. और ये जो पोएम है ये उन तीन मजाई में से एक मजाई के डायलॉग की तरह है। ड्रामेटिक मोनोलॉग की फॉर्म में इसको लिखा गया है। एक चीज़ और नोट कर लेना, इसको ड्रामेटिक मोनोलॉग में लिखा गया है। अब ये एक बैकग्राउंड था जिसको आपको ध्यान में रखना है। अब हम लोग डायरेक्ट पोएम पर चलते हैं। A cold coming we had of it. वो मजाई बोलता है कि ठंड का मौसम था और हमने ये जर्नी की थी। Just a worst time of the year, साल का सबसे खराब टाइम था वो फॉर अ जर्नी, एक जर्नी करने के लिए। ठंड का टाइम सबसे खराब टाइम होता है जर्नी करने के लिए। सच ए लॉन्ग जर्नी, एक लंबी यात्रा करने के लिए, लंबी जर्नी करने के लिए। द वेज डीप, रास्ते बहुत मुश्किल थे। द वेदर शार्प, मौसम बहुत खराब था। द वेरी डेड विंटर, मार देने वाली ठंड थी। The camel galled sore footed refractory laying down in the melting snow. जिन ऊँटों पर, कैमल्स पर बैठकर हम आ रहे थे, वो कैमल्स, वो ऊँट बहुत दर्द में थे, उनके पैरों में दर्द हो चुका था, वो आगे नहीं बढ़ना चाह रहे थे। वो मेल्टिंग स्नो, पिघलती हुई बर्फ में नीचे बैठ गए या लेट गए, आगे जाने से उन्होंने मना ही कर दिया। There were times we regretted, हमको बहुत पछतावा हो रहा था कि हमने ये जर्नी शुरू ही क्यों की। The summer palaces on slopes, the terraces and the silken girls bringing sharbat. मजाई ऐसा बोल रहा है कि एक ऐसा भी टाइम था जब यहाँ पर पैलेसेस हुआ करते थे, मतलब यहाँ पर पैलेसेस हुआ करते थे, सिल्कन गर्ल्स हमारे लिए शरबत लेकर आती थी, कितना अच्छा टाइम था। तो हमें वैसे ही किसी जगह पे जाना चाहिए था, हमने क्यों फालतू ये जर्नी शुरू की। Then the camel man cursing and grumbling, जो हमारे साथ ऊँटों को चलाने वाले थे वो कर्स कर रहे थे। ग्रम्बलिंग एंड रनिंग अवे, जो कर्स कर रहे थे, जो चिल्ला रहे थे, पूरे रास्ते बस कोसते रहते थे और भाग जाते थे, मतलब कुछ तो भाग ही जाते थे, आधे में ही भाग जाते थे। And wanting their liquor and women, उनको सिर्फ दो ही चीज़ें चाहिए थी, शराब और वुमेन।
And the night fires going out, रात में जलाई हुई आग भी बुझ जाती थी, बार बार बुझ जाती थी। And the lack of shelters, हमारे पास रहने को घर भी नहीं होता था कभी कभी तो। And the cities hostile and the towns unfriendly and the villagers dirty and charging high prices. जिन भी सिटीज़ में हम गए वहाँ पर टाउन्स हमारे लिए अनफ्रेंडली थे, मतलब वो लोग हमें ज़्यादा welcome नहीं करते थे। वहाँ के विलेजेस बहुत गंदे थे और बहुत ज़्यादा हाई प्राइसेस चार्ज करते थे, बहुत ज़्यादा पैसे मांगते थे। A hard time we had of it, ये हमारे लिए बहुत मुश्किल समय था। तो इन्हीं सब चीज़ों से परेशान होकर at the end we prefer to travel all night, कि हम रात को भी चलेंगे, हमें जल्दी से जल्दी ये यात्रा ख़त्म करनी है, हम रात को भी चलेंगे। स्लीपिंग इन स्नैचेस, मतलब अगर हमें नींद आएगी भी तो हम एक झपकी ले लेंगे, लेकिन ये रात यात्रा अब रुकेगी नहीं, हम रात में भी चलकर इसको जल्दी से जल्दी पूरा करेंगे। With the voices singing in our ears, हमारे कानों में हमेशा कुछ आवाज़ें गूंजती रहती थी, सेइंग, जो हमसे कहती थी हमेशा, that this was all folly, कि तुम ये जो कर रहे हो सब बेवकूफ़ी है, ये जो तुम इतनी लंबी यात्रा करके जा रहे हो सब बेवकूफ़ी है। इससे क्या होता है, इंसान का भरोसा टूट जाता है। देन एट डॉन, और सुबह के वक्त, डॉन का मतलब होता है भोर, भोर के वक्त, we came down to a temperate valley, एक घाटी के अंदर हम पहुंचे जो बहुत टेम्परेट यानी कि ब्यूटीफुल थी। Wet below the snow line, कहने का मतलब वो थोड़ी गीली तो थी लेकिन वहाँ पर स्नो नहीं थी, स्नो की लाइन थी। स्मेलिंग ऑफ वेजिटेशन, वहाँ पर ऐसी खुशबू आ रही थी जैसे वेजिटेबल्स भी वहाँ पर उगी हुई हैं उस घाटी के अंदर। विद अ रनिंग स्ट्रीम, और वहाँ पर एक नदी बह रही थी। And the water mill beating the darkness, एक वाटर मिल था, कहने का मतलब एक खूबसूरत नज़ारा था जहाँ पर डार्कनेस, मतलब हल्की हल्की डार्कनेस थी, भोर का वक्त था। And three trees on the low sky, और हम ऊपर की तरफ देखते हॉराइजन की तरफ तो हमको तीन पेड़ नज़र आते। And an old white horse galloped away in the meadow, और हमें वहाँ पर एक सफ़ेद घोड़ा भी दिखा जो घास के मैदानों में दौड़ रहा था। And we came to a tavern, मतलब हम लोग एक छोटे से टैवर्न यानी कि होटल में पहुंचे, with vine leaves over the lintel, जहां पर दरवाज़ों पर कुछ बेलें लटकी हुई थी, वाइन लीव्स यानी बेल लटकी हुई थी। Six hand at the open door dicing for pieces of silver and feet kicking the empty wine skin. कहने का मतलब यहाँ पर भी ऐसे लोग मौजूद थे जो खाली वाइन के कैंस को लात मार रहे थे। कहने का मतलब ये लोग भी हमसे पैसे मांग रहे थे, इसलिए ये जगह भी रहने लायक नहीं थी। But there was no information, तो यहाँ पर हमें कोई खास आदमी मिला नहीं जो आगे के रास्ते के बारे में हमें इन्फॉर्मेशन दे सके। तो वी कंटिन्यूड, सो वी कंटिन्यूड, मतलब हम आगे की तरफ बढ़ गए। एंड अराइविंग एट इवनिंग, और शाम के वक्त उस वक्त हम पहुंच गए। कहाँ पहुंच गए?
Not a moment too soon finding a place, एक मोमेंट भी पहले नहीं पहुंचे, एग्जैक्ट टाइम पर पहुंचे। Finding a place, finding the place, हमको वो जगह मिल गई। It was you might say satisfactory, तुम कहोगे कि वो जगह एकदम सेटिस्फेक्शन देने वाली थी अगर तुम मौजूद होते हमारे साथ में तो। मतलब ये उस जगह की बात कर रहे हैं जहाँ पर जीसस क्राइस्ट का जन्म हुआ था। तो अब हमें आगे पता चलता है कि ये काफ़ी पहले की बात, वो मजाई बोल रहा है all this was a long time ago I remember, कि ये बहुत पहले की बात है, मुझे याद है। And I would do it again, मतलब इतनी तकलीफें झेलने के बाद में भी वो क्या कहता है Magi, I would do it again, मैं फिर से इस चीज़ को करूँगा। But set down, but set down this, कहने का मतलब वो कह रहा है कि अब बैठ जाओ, इस बारे में बात मत करो। Were we led all that way for death और बर्थ, कहने का मतलब यहाँ पर वो ल-, मजाई एक सवाल पूछ रहा है कि हमने जो इतनी बड़ी यात्रा की वो किसके लिए की, मौत के लिए या ज़िंदगी के लिए? किसी को ज़िंदगी मिली थी उसके लिए, या हमने हमारी मौत के लिए यात्रा की थी? सवाल पूछ रहा है। There was a birth certainly, we had evidence and no doubt. वो जन्म के लिए यात्रा थी, किसी का जन्म हुआ था सर्टेनली, हमारे पास एविडेंस भी है इस बात का, no doubt. I had seen birth and death, वो मजाई बोलता है कि मैंने जन्म होते हुए भी देखा है और डेथ होते हुए भी देखी है। But had thought they were different, उस वक्त मेरे दिमाग में कन्फ्यूज़न था कि ये दोनों चीज़ें अलग-अलग होती हैं, बर्थ और death. This birth was hard and bitter agony for us, लेकिन ये जन्म हमारे लिए एक बिटर एगनी की तरह था, लाइक डेथ और डेथ, मौत की तरह, हमारी मौत की तरह। We return to our places, हम लोग उस बर्थ के बाद में हम लोग अपने अपने घर लौट आए, these kingdoms, इन किंगडम्स में जहां हम आज मौजूद हैं। But no longer at ease here in the old dispensation, अब हम जब यहाँ पर लौट आए हैं तो हमें अच्छा नहीं लग रहा है, लग रहा है जैसे अब भी यहाँ पर ओल्ड डिस्पेंसेशन, पुराने तौर तरीके चलते आ रहे हैं जीसस के जन्म से पहले के। Then alien people clutching their gods, ऐसा लग रहा है जैसे ये लोग है ना, जो हमारे किंगडम के लोग हैं, ये हमारे लिए एलियन से हो गए हैं, मतलब दूसरे ही दुनिया के लोग हो गए हैं। क्लचिंग देयर गॉड्स, ये अपने गॉड्स की मूर्तियों की पूजा कर रहे हैं। I should be glad of another death, तो यहाँ पर वो बजाय बोलता है कि मैं तो चाहूँगा मेरी फिर से डेथ हो जाए, क्योंकि ये सोसाइटी अब मुझे रास नहीं आ रही है जो मतलब किसकी पूजा कर रही है, हमने तो अपनी आंखों से देखा है जीसस क्राइस्ट का जन्म होते हैं। यहीं पर इन लाइनों के साथ ये पोएम खत्म होती है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।